हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। तो आज हम बनाने जा रहे हैं भिंडी और प्याज की मसालेदार सब्ज़ी। इसका टेक्सचर देख सकते हैं आप कितना ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार हुआ है। इसे रोटी, पराठा, चावल, दाल किसी के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आप एक बार इस तरीके से सब्ज़ी बनाएँगे तो आपके घर में सबको पसंद आएगा और बार बार आप इस तरीका बनाने का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ मैंने तीन सौ के ग्राम के करीब भिंडी ले रही हूँ, इसे दो दो पीसेज में काट रहे हैं। एक मीडियम साइज़ का प्याज को स्क्वायर पीसेज में आठ से दस लहसुन, अदरक और दो से तीन हरी मिर्च को डाल के इस तरह से हम ओखली में कूट लेंगे। आप इसका पेस्ट भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन ये जो कूटने का स्वाद आता है वो बहुत ही लाजवाब होता है। तो ये एक मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से बारीक चॉप कर ले। तो अब हम पैन में दो चम्मच के करीब सरसों तेल डालेंगे। ये सब्ज़ी सरसों तेल में ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो इस तरह से हम डालेंगे, जो भी हमारी कटी हुई भिंडी है वो डाल देंगे और इसे तीन से चार मिनट मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे हम इस तरह से फ्राई करेंगे। जब तक हमारी भिंडी का कलर थोड़ा सा ब्राउन नहीं हो जाता, थोड़ा चेंज नहीं हो जाएगा, तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो ये देखिए हमारी भिंडी का कलर चेंज होने लगा है। ये सब्ज़ी हम ज़्यादा तेल में नहीं बनाएँगे, बहुत ही कम तेल इस्तेमाल करते हुए ये सब्ज़ी हम बनाएँगे। तो इसी तरह अब हम भिंडी निकाल लेंगे और एक चम्मच के करीब तेल और डालेंगे और जो हमने प्याज को स्क्वायर पीसेस में काटा था वो डाल के इसे ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट तक हमें फ्राई करना है। ज़्यादा ब्राउन इसे ना करें। ये भिंडी की सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। ये देखिए इसका कलर भी हल्का चेंज हो चुका है, तो इसे भी निकाल लेंगे। और अब पैन में हम दो चम्मच के करीब तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो यहाँ पे मैं आधा चम्मच के करीब राई के दाने डाल रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपके पास राई ना हो तो आप जीरा या पीली वाली सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमने जो प्याज को बारीक चॉप किया था उसे डाल देंगे। तो इसे अब हम एक से दो मिनट तक हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। बिल्कुल हल्का ब्राउन करना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। तो कुल मिला के हमने इसमें दो प्याज इस्तेमाल किया है, एक को जो हमने स्क्वायर काटा था और ये एक जो हमने बारीक चॉप किया है। उसके साथ ही जो हमने अदरक, लहसुन और मिर्ची को कूटा था वो डाल देंगे और ज़्यादा नहीं, बस तीस सेकंड तक इसे हमें फ्राई करना है। फिर बिल्कुल बेसिक वाले मसाले, तो एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया और तीखे के अनुसार आप इसमें लाल मिर्च डाल दें।
अब 30 सेकेंड तक हम इस तरह से मसालों को मिक्स करते हुए फ्राई करेंगे। उसके साथ ही अब हमने दो स्मॉल साइज़ का मैंने टमाटर को बिल्कुल चॉप कर लिया है। आप एक मीडियम साइज़ के टमाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये डाल के बढ़िया तरीके से मिक्स कर दें और उसके साथ ही हम यहाँ स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तो मैं एक चम्मच नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। एक चम्मच नमक डाल के बढ़िया तरीके से मिक्स कर ले।
अब हम इसे तीन से चार मिनट तक ढक के पकाएँगे। बीच बीच में इसे इस तरह से आप चलाते रहें ताकि हमारे जो मसाले हैं वो जले ना। इस तरह से चलाते रहें, ये हल्का सा तेल अपने आप छोड़ देगा। तो ये देखिए इसने तेल छोड़ दिया है हल्का सा। तो उसके साथ ही हमने फ्राई किया हुआ भिंडी और प्याज इसमें डाल देंगे और बढ़िया तरीके से पहले मसालों से भिंडी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से आप मिक्स कर ले, हर तरफ मसालों की भिंडी के साथ कोटिंग हो जानी चाहिए। तो अब हम इसे चार से पाँच मिनट तक ढक के इस तरह से बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें पकाना है। बीच बीच में इसे इस तरह से चलाते रहें। तो फिर से हम इसे ढक ढक के इस तरह से चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। तो लगभग हमारी भिंडी तैयार है। इसे रोटी, चावल, पराठे किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank.